हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Samrat Education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए bsc agriculture 3rd semester के एक विषय farm power and machinery का दोस्तों पहला लेक्चर लेकर आया हूं, जो कि आपके लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। इसमें से प्रश्न पूछा जाता है। तो यदि आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में WhatsApp Group का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Farm power, farm power किसे कहा जाता है दोस्तों? तो हम लोग farm power and machinery पढ़ रहे हैं, तो सबसे पहले जानेंगे farm power किसे कहा जाता है। तो जो शक्ति फार्म पर विभिन्न कार्यों, विभिन्न कृषि कार्यों को करने में प्रयोग किया जाता है वह farm power कहलाता है। जो शक्ति फार्म पर विभिन्न कृषि कार्यों को करने में प्रयोग किया जाता है उसे farm power कहते हैं। अब टाइप ऑफ farm power ये कितने प्रकार का होता है? तो ये दो प्रकार का होता है। पहला ट्रैक्टिव वर्क, दूसरा होता है स्टेनरी वर्क। पहला ट्रैक्टिव वर्क, दूसरा स्टेनरी वर्क। तो ट्रैक्टिव वर्क क्या होता है? वे कार्य जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर चलकर पुलिंग फोर्स मतलब दबाव के द्वारा, मतलब धक्का दे के, मतलब कहा जा, कहा जा सकता है दोस्तों। तो वे कार्य जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर चलकर पुलिंग फोर्स द्वारा किए जाते हैं उसे ट्रैक्टिव वर्क कहते हैं, उसे ट्रैक्टिव वर्क कहते हैं। जैसे वीडिंग, हार्वेस्टिंग। तो दोस्तों ये सब क्या है? ट्रैक्टिव वर्क हैं। तो ट्रैक्टिव वर्क क्या हो गया? वे कार्य जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर चलकर पुलिंग फोर्स द्वारा किया जाता है तो उसे ट्रैक्टिव वर्क कहते हैं। जैसे दोस्तों हम लोग कुछ गेहूं की कटाई कर रहे हैं तो एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर उस कार्य को कर रहे हैं, तो हो गया ट्रैक्टिव वर्क। आगे देखते हैं दूसरा स्टेनरी वर्क। वे कार्य जिन्हें मनुष्यों, बैलों और मशीनों द्वारा एक स्थान पर स्थिर रहकर किया जाता है उसे स्टेनरी वर्क कहते हैं। वह कार्य जो मनुष्यों, बैलों और मशीनों द्वारा एक स्थान पर स्थिर रहकर किया जाता है उसे क्या कहते हैं? स्टेनरी वर्क कहते हैं। जैसे दोस्तों गन्ने का रस निकालना, हम लोग एक स्थान पर बैठ के गन्ने का रस निकालते हैं। चारा काटना, मतलब दोस्तों जो मशीन से चारा काटा जाता है तो एक स्थान पर रहकर ही चारा काटा जाता है। पानी उठाना, ट्यूबवेल से जब पानी उठाते हैं तो एक ही स्थान पे ट्यूबवेल लगा रहता है, वहीं से पानी उठाया जाता है। बिजली उत्पन्न एक ही स्थान से होता है। तो दोस्तों ये सब क्या होगा? स्टेनरी वर्क हो गया। तो वे कार्य जिन्हें मनुष्य, बैल और मशीनों द्वारा एक स्थान से एक स्थान पर स्थिर रहकर किया जाता है उसे क्या कहते हैं? स्टेनरी वर्क कहते हैं। वे कार्य जो एक स्थान से दूसरे स्थान पर चलकर पुलिंग फोर्स द्वारा किए जाते हैं उसे क्या कहते हैं? ट्रैक्टिव वर्क कहते हैं। तो दोस्तों ट्रैक्टिव वर्क और स्टेनरी वर्क समझ में आ गया होगा। आगे देखते हैं source of farm power. Farm power के क्या सोर्स हैं? तो पहला है दोस्तों Human power, दूसरा है एनिमल पावर, तीसरा है ट्रैक्टर पावर, चौथा है इलेक्ट्रिक पावर, पांचवा है वाइंड पावर, छठवां है वाटर पावर, सातवां है सोलर पावर, आठवां एटॉमिक पावर। दोस्तों और भी हैं, तो जो इम्पोर्टेंट था उसको मैंने ले लिया है। इसमें मैकेनिकल पावर, इलेक्ट्रिकल पावर, तो दोस्तों ऐसे बहुत से हैं, तो ये सब उसी में आ जाएंगे, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल। तो आप लोग इस टेंशन में न रहिएगा कि मैकेनिकल पावर, इलेक्ट्रिकल पावर कहाँ चला गया। तो सबसे पहले देखेंगे Human power, जो कि बहुत ही ज़रूरी है, हर बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो Human power क्या है? तो प्राचीन समय में ही मनुष्य सभी कृषि कार्य को किया करते थे। प्राचीन समय में दोस्तों जो मनुष्य थे वही सभी कृषि कार्य को किया करते थे। परंतु दोस्तों अब साइंस के डेवलपमेंट के साथ शक्ति का जो स्रोत है उसमें भी विकास हो गया और कृषि में अन्य पावर का भी प्रयोग होने लगा। दोस्तों पहले के समय में बस मानव पावर के द्वारा ही, Human power के द्वारा ही कृषि कार्य को किया जाता था, लेकिन जब साइंस डेवलपमेंट हुआ तो उसके साथ उसके शक्ति के स्रोत में भी विकास हुआ और कृषि में अन्य पावर का भी प्रयोग होने लगा। इंडिया में लगभग सत्तर प्रतिशत जनसंख्या पूर्ण रूप से कृषि में लगी है, मतलब कृषि पर आधारित है। इंडिया में लगभग सत्तर प्रतिशत जनसंख्या कृषि पर आधारित है। हमारे देश में अधिकतर किसानों के पास कम भूमि व ट्रैक्टर का प्रयोग कम होने के कारण, सीमित होने के कारण लगभग सभी कृषि कार्य मानव शक्ति के द्वारा ही किए जाते हैं। जैसे दोस्तों किसी के पास एक बीघा दो बीघा खेत हो तो वो ट्रैक्टर तो नहीं लेगा, क्योंकि दोस्तों ट्रैक्टर को लेने में भी खर्चा है। तो यही इसमें बताया गया है कि हमारे देश में अधिकतर किसान के पास कम भूमि है, ट्रैक्टर का प्रयोग सीमित होने के कारण, मतलब कम होने के कारण लगभग सभी कृषि कार्य मानव शक्ति के द्वारा ही किए जाते हैं। तो दोस्तों ये हो गया क्या आपका Human power. अब देखेंगे एनिमल पावर। जैसे जैसे सभ्यता का विकास हुआ वैसे ही Human power के साथ बहुत से कार्यों में पशुओं का प्रयोग भी होने लगा। जैसे दोस्तों दोस्तों Human power का विकास हुआ, जैसे जैसे सभ्यता का विकास हुआ वैसे Human power के साथ बहुत से कार्यों में एनिमल पावर का भी प्रयोग होने लगा। हमारे देश में देश में कृषि का अधिकतर कार्य भैंसों, बैलों और ऊँटों से किया जाता है। हमारे देश में भारत में दोस्तों सबसे ज़्यादा कृषि कार्य भैंसों, बैलों और ऊँटों से किया जाता है, जबकि अमेरिका में घोड़े व खच्चर से भी किया जाता है। एक बैल के सॉरी दोस्तों एक बैल से एक दिन में लगभग जीरो दशमलव पाँच हार्स पावर मतलब दोस्तों अश्व शक्ति की शक्ति प्राप्त होती है, और एक घोड़े से जीरो दशमलव छः पाँच से एक दशमलव दो पाँच हार्स पावर तक की शक्ति प्राप्त होती है। तो दोस्तों जो एनिमल पावर है, हमारे देश में सभ्यता का विकास होने के बाद जैसे Human power के साथ साथ कृषि का सॉरी पशुओं का प्रयोग भी होने लगा था। हमारे देश में कृषि कार्य का कृषि को अधिकतर कार्य भैंस, बैल, ऊँट से किया जाता है, जबकि अमेरिका में घोड़ा व खच्चर से किया जाता है। एक बैल एक दिन में लगभग जीरो दशमलव पाँच हार्स पावर की शक्ति देता है और एक घोड़ा जो होता है एक दिन में जीरो दशमलव छः पाँच से एक दशमलव दो पाँच हार्स पावर की शक्ति प्रदान करता है। तो दोस्तों ये होगा क्या एनिमल पावर। अब देखेंगे ट्रैक्टर पावर।
कृषि कृषि के स्थिर कार्य इंजन के द्वारा किए जा सकते हैं। कृषि के स्थिर कार्य जो है इंजन के द्वारा किए जा सकते हैं, परंतु ट्रैक्टर द्वारा खिंचाव वाले कार्य व स्थिर कार्य दोनों किए जा सकते हैं। इंजन के द्वारा दोस्तों सिर्फ स्थिर कार्य किया जा सकता है, लेकिन ट्रैक्टर के द्वारा स्थिर कार्य व खिंचाव वाला जो कार्य होता है वह भी किया जा सकता है। इन्हीं कारणों से हमारे देश में अब ट्रैक्टर का प्रयोग भी अधिक हो गया और उत्पादन भी दिन प्रतिदिन बढ़ता जा रहा है। दोस्तों ये हो गया ट्रैक्टर पावर। इसके बाद आता है इलेक्ट्रिकल पावर। इलेक्ट्रिकल पावर कृषि कार्यों में विद्युत का प्रयोग हमारे देश में अन्य देशों की तुलना में बहुत कम है। तो दोस्तों कृषि के कार्यों में जो हमारा इलेक्ट्रिकल पावर है वो अन्य देशों की तुलना में बहुत ही कम है, परंतु इसका प्रयोग सस्ता होने के कारण दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। क्योंकि दोस्तों इसका प्रयोग जो डीजल का प्रयोग किया, डीजल से दोस्तों सस्ता है, पेट्रोल से सस्ता है, इसलिए इसका प्रयोग दिन प्रतिदिन बढ़ता ही जा रहा है। इसका प्रयोग चारे की कटाई, ट्यूबवेल, प्रकाश करने आदि कार्यों के लिए किया जाता है। तो दोस्तों ये हो गया आपका इलेक्ट्रिकल पावर। इलेक्ट्रिकल पावर का प्रयोग कहाँ कहाँ पर किया जाता है? चारे की कटाई के लिए किया जाता है, ट्यूबवेल के लिए किया जाता है, प्रकाश करने के लिए किया जाता है। दोस्तों हम लोग बहुत से कार्यों के लिए कृषि सॉरी इलेक्ट्रिक का प्रयोग करते हैं। आगे देखते हैं दोस्तों विंड पावर। यह प्राकृतिक शक्ति है, सॉरी यह प्राकृतिक शक्ति होने के कारण आवश्यकता अनुसार नहीं मिल पाती है। दोस्तों जो विंड पावर है यह प्राकृतिक शक्ति होने के कारण मतलब प्रकृति के ऊपर आधारित है, इसलिए आवश्यकता के अनुसार हमें नहीं मिल पाती। जब वायु की आवश्यकता होती है तब यह नहीं मिल पाती, लेकिन कभी-कभी उपलब्ध होती है तो इसे हम नियंत्रण करके नहीं रख सकते, मतलब इस पर नियंत्रण नहीं किया जा सकता है। वर्तमान समय में बिजली न केवल महंगी पड़ती है बल्कि समय पर उपलब्ध नहीं होती है। पवन चलित चक्कियाँ प्रकृति द्वारा मुफ्त में मुफ्त में दी गई पवन ऊर्जा से बिना बिजली या डीजल के ही हम लोग चला सकते हैं। तो दोस्तों यह हमें फायदा है किससे, विंड पावर से दोस्तों, क्योंकि दोस्तों यह विद्युत से सस्ता है, मतलब इलेक्ट्रिकल पावर से सस्ता है। इसके बाद आता है दोस्तों वाटर पावर। तो वाटर पावर फार्म पर इसका प्रयोग इंडिया में सीमित है। दोस्तों फार्म पर इसका प्रयोग इंडिया में सीमित है, क्यों? क्योंकि दोस्तों हमारे फार्म के आसपास में दोस्तों नदियाँ और नाले नहर जैसी दोस्तों नहीं ना, ना सॉरी नदियाँ नहर और नाले नहीं मिलती हैं, इसलिए दोस्तों हमारे यहाँ पर यह सीमित होता है, क्योंकि इसमें फार्म पर आसानी से प्राप्त नहीं किया जा सकता है वाटर पावर को। इसका प्रयोग उन्हीं स्थानों पर किया जा सकता है जिन फार्म के पास कोई नदी नाली बहती हो। वाटर पावर का अधिकतर प्रयोग वाटर व्हील्स या टरबाइन इत्यादि की सहायता से विद्युत उत्पन्न करने में किया जाता है तथा वे नदियाँ जिनमें वर्ष भर पानी नहीं बहता उनमें विद्युत उत्पन्न करना भी संभव नहीं होता है। तो दोस्तों यह हो गया आपका वाटर पावर। इसके बाद दोस्तों आप लोग देखेंगे सोलर पावर।
पेट्रोलियम पदार्थों की कमी तथा इसके मूल्य में वृद्धि के कारण आज वैज्ञानिक सोलर एनर्जी की ओर आकर्षित हो रहे हैं। तो दोस्तों पेट्रोलियम पदार्थ मतलब जैसे दोस्तों आपका पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, ऐसे दोस्तों जो ईंधन वाले तेल है उनमें मूल्य में दोस्तों अधिक वृद्धि होगी। इस समय दोस्तों पेट्रोल सौ रुपये लीटर हो गया है। तो दोस्तों इस सभी को देखते हुए वैज्ञानिक जो है सोलर एनर्जी की ओर आकर्षित हो रही हैं। आज दोस्तों खाना बनाने के लिए भी चूल्हे, खाना बनाने के चूल्हे को भी सौर ऊर्जा से चलाना चलने लगा है। दोस्तों जो खाना बनाने वाला जो चूल्हा है वह भी दोस्तों सौर ऊर्जा से चलने लगा है। बड़ा डेयरी फार्म में दोस्तों जो पानी गर्म किया जाता है वह भी सौर ऊर्जा से ही किया जा सकता है। और दोस्तों कुछ स्थान पर सौर ऊर्जा द्वारा पंपिंग सेट मतलब दोस्तों ट्यूबवेल भी चलाए जाते हैं। तो दोस्तों ये हो गया सोलर पावर। सोलर पावर का प्रयोग कहाँ कहाँ पे होता है दोस्तों? खाना बनाने के चूल्हे में सौर ऊर्जा का प्रयोग किया जाता है दोस्तों। बड़े डेयरी फार्म में पानी गर्म करने और प्रकाश के लिए सोलर सोलर का प्रयोग किया जाता है। कुछ स्थान पर दोस्तों पंपिंग सेट भी सोलर पर सोलर के द्वारा चलाए जाते हैं। इसके बाद दोस्तों आपका आता है एटॉमिक पावर। भारत में अभी तक इस पावर का प्रयोग खेती के कार्यों में नहीं किया जाता है। दोस्तों एटॉमिक पावर जो होता है भारत में अभी तक इसका प्रयोग खेती कार्यों में नहीं किया जा सकता है। ये दोस्तों पहाड़ों जहाँ पर ऊबड़ खाबड़ जमीन होती है वहाँ पर किया जाता है दोस्तों, जहाँ क्योंकि दोस्तों वहाँ पर खेती करना संभव नहीं होता, इसलिए वहाँ पर एटॉमिक पावर का प्रयोग करके वहाँ पर खेती के योग्य भूमि को बनाया जाता है। जैसे ऊबड़ खाबड़ होते हैं तो दोस्तों वहाँ पर एटॉमिक पावर लगाकर उन्हें ब्लास्ट किया जाता है, जिससे जो उच्च और खाल दोस्तों होता है वह आपस में मिलके बराबर हो जाता है। तो देखते हैं दोस्तों, विदेशों में बहुत ऊंची नीची भूमियों को समतल बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। ऊर्जा संकट के कारण भविष्य में इसका प्रयोग कृषि कार्यों में होने की आशा है। दोस्तों इसका प्रयोग कृषि कार्य में होने की आशा है भविष्य में। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं जितना मैंने बताया आप लोगों को समझ में आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसके बाद दोस्तों मैं आप लोगों को Ic engine बताऊंगा, Ic engine. तो दोस्तों यदि आप लोग इसका पीडीएफ चाहिए तो आप लोग ले लीजिएगा ज़रूर। चलते हैं, धन्यवाद, जय हिंद।